Subscribe कीजिए score automobile चैनल को और बेल आइकन दबाए ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hydraulic clutch operation, तो hydraulic clutch operation का एप्लीकेशंस क्या है, वो स्टैंडर्ड ट्वेंटी में यूज होता है एंड स्वराज मज़दा। अब इसके टाइप्स, तो hydraulically operated clutch में भी आइदर सिंगल प्लेट टाइप या फिर मल्टी प्लेट टाइप। चलिए देखते हैं। तो ये रहा hydraulic clutch operation. तो इसका कंस्ट्रक्शन या फिर कंपोनेंट्स जानने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो यहाँ देख पूरा थ्रू आउट कनेक्टेड है। इसके लिए यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो वेव्स किए, तो एग्जाम में आप भी इसको वेव्स करना ताकि आपका जो एक मार्क्स जो कट होने वाला है वो कट नहीं होगा। इस बात पे एक लाइक तो बनता है। चलिए अब कंस्ट्रक्शन की ओर बढ़ते हैं। तो ये रहा हमारा क्लच पेडल और ये है फ्लूइड रिजर्वायर। यहाँ पे फ्लूइड स्टोर होगा और वो फ्लूइड मास्टर सिलेंडर को सेंड होगा। तो ये वाला सिलेंडर है that is known as master cylinder, clear. और इसमें जो भी फ्लूइड रहेगा that will be under pressure. अब ये मास्टर सिलेंडर का छोटा भाई है स्लेव सिलेंडर, इसको बोलते हैं स्लेव सिलेंडर। अभी स्लेव सिलेंडर का कनेक्शन आगे किसको दिया है, पुश रॉड को। और फिर पुश रॉड से ये वाला जो पार्ट है that is known as clutch release fork, clutch release fork. और हम कौन सा वाला पढ़ रहे हैं, सिंगल प्लेट क्लच। अब इसका वर्किंग जानने की कोशिश करते हैं। तो जैसे ही हम क्लच पेडल दबाएंगे, जैसे ही हम क्लच पेडल दबाएंगे तो क्या होगा, फ्लूइड रिजर्वायर में जो फ्लूइड रहेगा वो मास्टर सिलेंडर में आ जाएगा। अब मास्टर सिलेंडर में जो भी फ्लूइड रहेगा that will be under pressure, ठीक है। और वो ऊपर से फ्लो हो रहा है, मतलब ऊपर से नीचे जा रहा है, तो उसका जो प्रेशर है वो और बढ़ जाएगा। तो fluid under pressure master cylinder से कहाँ आएगा, स्लेव सिलेंडर में। तो जैसे ही वो स्लेव सिलेंडर में आएगा तो वो पहले से ही अंडर प्रेशर रहेगा और उसके साथ उसका प्रेशर फ्लूइड का और बढ़ जाएगा। तो उससे क्या होगा कि ये जो पुश रॉड है, ये जो पुश रॉड है, ये पुश रॉड वो क्या होगा, वो एक्चुएट हो जाएगा। किसकी वजह से, फ्लूइड के प्रेशर की वजह से। तो जैसे ही पुश रॉड एक्चुएट हो जाएगा तो पुश रॉड किसके कनेक्शन में, क्लच रिलीज फोक। तो जैसे ही पुश रॉड एक्चुएट हो जाएगा तो ये क्लच रिलीज फोक ऑपरेट हो जाएगा टू डिसएंगेज the clutch, क्योंकि ये किसके कनेक्शन में है, क्लच के कनेक्शन में, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको hydraulic clutch operation अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you for watching. Like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, शेयर जरूर कीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।